खबर गोड़ा के महागमा थाना शेतर से आ रही है जा आज देर शाम के करीबन 4 बजे ठंड में आग सेंकने के करम में लोगायन निवासी एक 80 वर्षिय सेक मुहमद बुरी तरह से जुलस गया परिजनों ने बताया कि शाम के करीबन 4 बजे शेक मुहमद आग सेंक रहे थे तभी आग सुलगाने के करम में मिट्टी का तेल जब उन्होंने आग पढ़ छिलका तो आग की धदक्ती भी लप्टों में वह आ गए और कम भी रूप से घायल हो गए तभी घायल व्यक्ति चिल है जिसकी स्थिति नाजूक है इसे बहतर इलाज के लिए गुड़ास्टादर शुपताल रेफर कर दिया गया है कि क्या नाव है मेरा मुझी मालम कौन है जो घायल हुए कैसे घायल हुए तो आग लगा कि मतलब ताप रहता पुरा बोर्सी उर्सी में उर्सी मुझ कैसे जल साड़े चार बजे ही यह घटना हुए घटना हुए हम लोग को जैसे पता चला बहार से आए तो घर में जो आदमी ता उसका कपड़ा पड़ा उतार रहता हुए अस्पाताल कितने मुझी लाए है पंद्रे बीस मिनट पहले से क्या इस्तिती है सर गायल की पेसिंट लगवगी 80 प्लस जला हुए है असी प्रतिशत से अधी जला है तो क्या इस्तिती क्या है अभी यहां पर रहे सिर्वरे सोर लगाए तो चल्ड़ की शान पाटियों की पहचान पोटल तुस्तया इल दोसों से जाधा तरह के लजीज और जायकेदार व्यंजन स्वाद ऐसा की बुलाए न बुले प्रीमियम डिलक्स सूपर डिलक्स प्रीम सूट प्रेसिदेंशल सूट ट 20 घंटे बिजली, रूम सर्विस और आपात कालिन चिकित्सा विवस्था की सुविधा किसी भी बर्डे पार्टी, शादी, पार्टी के लिए वातानुकूलित बैक्वेट होर तो अगर आप भी बनाना चाहते हैं अपने खुशियों को यादगार और रंगीन तो एक बार आवेशी पतारे, होटल्स तो स्थेया एंगा